आदाब, नमस्कार। मैं पूजा मल्होत्रा आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ और आज गुफ्तगू में हमारे साथ मौजूद हैं मशहूर अदाकारा Navni Parihar.
Navni Parihar फिल्मी दुनिया का एक जाना माना नाम, बेमिसाल अदाकारी, मुस्कुराता चेहरा और बोलती आंखें। Navni Parihar की ये खूबियां इन्हें दूसरों से अलग करती हैं। इनकी पैदाइश मध्य प्रदेश के इंदौर में एक राजपूत घराने में हुई। अदाकारी की दुनिया में Navni Parihar का सफर शादी के बाद शुरू हुआ और टेलीविजन सीरियल मुजरिम हाजिर से इन्होंने करियर की शुरुआत की। बहुत कम वक्त में Navni Parihar छोटे पर्दे पर छा गईं और इसके बाद इन्होंने फिल्म हलचल से बॉलीवुड में कदम रखा। कई सुपरहिट फिल्मों में Navni Parihar ने अपनी शानदार अदाकारी से लोगों के दिलों में घर कर लिया। साथ ही वेब सीरीज में भी ये अपनी अदाकारी के जौहर दिखा रही हैं। Navni Parihar का ये कामयाब सफर बदस्तूर जारी है।
Navni जी, आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे शो गुफ्तगू में।
Thank you.
Navni जी, सबसे पहले तो आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई।
<laughs> बहुत बहुत शुक्रिया।
किन प्रोजेक्ट्स पर आजकल आप काम कर रही हैं?
अभी चार फिल्मों में काम कर रहे हैं।
जी।
बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत प्यारी फिल्म्स हैं, बहुत अलग रोल हैं चारों फिल्मों में। तो चार फिल्म्स हैं, एक वेब सीरीज़ है और कुछ एड फिल्म्स वगैरह की। सीरियल तो बंद ही कर दिया अब।
सीरियल तो आपने शुरुआत में बहुत किए।
बहुत शुरुआती करियर की सीरियल से शुरू हुई थी।
दूरदर्शन से, हाँ जी।
जी।
जी। Navni जी, ज़्यादातर एक्ट्रेस अक्सर क्या करती हैं कि पहले करियर बनाती हैं, उसके बाद शादी करती हैं, लेकिन आपने इसका उल्टा किया।
आ, उसका रीज़न है, शादी के पहले तक तो कभी सोचा ही नहीं था कि एक्ट्रेस बनेंगे। शादी होके जब हम बॉम्बे आए तो आ, जो मुजरिम हाजिर हमारा पहला सीरियल था, उसके जो प्रोड्यूसर डायरेक्टर थे वो हमारे हस्बैंड को जानते थे।
जी, जी। अच्छा।
तो उन्होंने फिर ऑडिशन के लिए बुलाया और भी इंडस्ट्री की कई मशहूर एक्ट्रेसेस थीं, उन सब के साथ हमारा भी ऑडिशन हुआ।
हम्म, हम्म। तो आपका पहले कोई इरादा नहीं था फिल्मी दुनिया में या एक्टिंग के?
नहीं नहीं, न पहले नहीं, हाँ आराम से ही इंदौर से शादी करके बॉम्बे आए थे।
जी, जी। लेकिन अचानक से उन्होंने आपको
तो इत्तफाकन उन्होंने ऑफ़र किया और रोल नहीं बताया था उन्होंने, सिर्फ ऑफ़र किया था रोल सीरियल, और ऑडिशन लिया।
जी।
ऑडिशन शायद अच्छा लगा
अच्छा।
और एक बार शुरुआत हुई तो एक के बाद एक। तब तो वो सब नहीं होते थे ना, कास्टिंग डायरेक्टर्स वगैरह, और कुछ भी नहीं था, एजेंसीज नहीं थी।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बस मुजरिम हाजिर हुआ, उसमें काम अच्छा लगा, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा काम मिलता गया।
जी, और आपने दूरदर्शन के काफ़ी सीरियल्स में काम किया।
जी। <laughs> वो गोल्डन पीरियड था इंडस्ट्री।
जी, और एक गोल्डन पीरियड था। एक सीरियल की बात करती हूँ, मुंशी प्रेमचंद, तहरीर मुंशी प्रेमचंद, ये जी, उसका, उसमें मैंने सुना है कि आपको एक साड़ी दी गई थी पहनने के लिए, लेकिन आपने पहनने से इनकार कर दिया था, तो वो क्या किस्सा था?
जी। तहरीर मुंशी प्रेमचंद की। जी। <laughs> आपको किसने बताया ये?
<laughs> जी।
<laughs> जी। तहरीर मुंशी प्रेमचंद की गुलजार साहब का सीरियल था, गुलजार साहब ने डायरेक्ट किया था और हम गुलजार साहब के बहुत बड़े फ़ैन थे।
जी। हम्म, हम्म।
और गुलजार साहब जो भी करते हैं परफेक्शन से करते हैं, हम सब जानते हैं।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
और उनकी जो पूरी टीम है वो बहुत ही परफेक्शन से काम करती है और बहुत रियलिस्टिक होता है उनका।
हम्म।
जैसे मेकअप बिल्कुल भी नहीं होता है।
अच्छा।
हाँ, उनके इसमें आप काम करेंगे। मुंशी प्रेमचंद, तहरीर मुंशी प्रेमचंद की सीरियल के दौरान बिल्कुल मेकअप नहीं था।
जी।
और जब साड़ी ला के दी, एक ऑफ वाइट सी साड़ी, तो वो गंदी थी, बहुत गंदी। हमने कहा छी, हम नहीं पहनेंगे इतनी गंदी साड़ी, वॉश करके लाओ।
अच्छा। <laughs> अच्छा।
तो फिर वो जो कॉस्ट्यूम डायरेक्टर थे उन्होंने बताया कि मैम ये नई साड़ी उसको चाय के पानी में वो करके एजिंग दी दी।
ओह! <laughs> बारीकी से वो
इतना उनका बारीकी से ध्यान रखते हैं एक एक चीज़ का। उन्हें ब्लाउज़ प्रेस नहीं होना चाहिए, है ना, आयरन किया हुआ ब्लाउज़ तो नहीं पहनेंगे ना गांव वाले।
नहीं पहनेंगे, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ऐसे छोटी छोटी बारीकियों पे वो ध्यान देते थे।
जी, तभी वो रियल फील आता है।
हाँ, ये ये तब का इंसिडेंट।
तो उनके साथ वैसे काम करके कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
ओह my God. <laughs> गुलजार साहब के हम बहुत बहुत बड़े फ़ैन थे। थे क्या हैं।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
तो जब पहली बार ये मुंशी तहरीर मुंशी प्रेमचंद की से बहुत पहले, it was soon after Mujrim Hazir, गुलजार साहब ने हमको बुलाया, वो कुछ बनाना चाह रहे थे कोई सीरियल, तो उसके लिए उन्होंने बात करने को बुलाया।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म। जी।
हम नए नए थे, गए वहाँ पर, इंतज़ार कर रहे थे उनका, और अचानक गुलजार साहब आए।
हम्म, हम्म।
उनको देख के हम इतने नर्वस हो गए, यानी आवाज़ ही नहीं निकली।
कुछ कह ही नहीं पा रहे थे, अच्छा।
उन्होंने कहा तशरीफ़ रखिए मोहतरमा, बहुत अदब से बहुत उससे बात करते हैं।
जी। हम्म।
हम बैठ गए। उन्होंने कहा जी आपका नाम क्या है?
हम्म।
और हम अपना नाम भूल गए।
अच्छा।
हाँ, लिटरली बहुत देर तक कोशिश करते रहे कि क्या नाम है, क्या नाम है, क्या नाम है, और रोना आने लगा।
अरे!
यानी बहुत अजीब लग रहा था कि हम अपना नाम भूल गए, क्योंकि इतनी बड़ी शख्सियत जिसको आप बचपन से पह-, पसंद करते आ रहे हो।
जी।
हमारे घर में सिर्फ गुलजार साहब, जया भादुरी जी, ऋषिकेश मुखर्जी, ऐसी फिल्में देखना अलाउड था।
हम्म। बिल्कुल।
और सडनली गुलजार साहब को सामने देख के बिल्कुल नाम भूल गए।
हम्म।
हम भागे, हम खड़े, हमको घर जाना है। उन्होंने कहा जी, हमने कहा हमको घर जाना, और हम रोते हुए ऑफिस से भाग गए उनके।
अरे! अच्छा।
दूसरे दिन प्रभाकर जी का फ़ोन आया कि साहब ने आपको बुलाया है, बात करना, आप तो कल चली गई। मैंने कहा नहीं, हम अपना नाम भूल जाते हैं, हम नहीं आएंगे।
अरे! <laughs>
<laughs> फिर उसके कई साल बाद जब काम करते करते थोड़ा कॉन्फिडेंस आया, फिर गुलजार साहब ने ये तहरीर मुंशी प्रेमचंद जी उसके लिए
जी, आपने सीरियल्स में तो बहुत काम किया। करते-करते लेकिन अ, फ़िल्मों में आपका आना काफ़ी देर से हुआ, काफ़ी वक़्त लगा आपको आने में फ़िल्मों में।
देखिए, I come from a very non filmy background. हमारे यहाँ पर फिल्म में दूर दराज तक कोई नहीं है, तो ना ही कोई यहाँ पर ऐसा वो था जो गाइड करे, बताए।
जी। हुँ।
तो बहुत डर डर के, सहम के, जैसे मुजरिम हाजिर किया क्योंकि राकेश जी थे, पहचान थी।
हुँ, हुँ। जी, नोन थी, हाँ।
फिर उसके बाद ऐसे ऐसे काम मिलते गए जो जहाँ हम कंफर्टेबल हुए, काम करते चले गए। पर फिल्म फिर भी वो जो मिडिल क्लास मेंटालिटी होती ना कि फिल्म लाइन यानी बहुत आ, हाँ, और लड़कियों के लिए बहुत ख़राब जगह है, वो एक माइंडसेट था उस वक्त।
हुँ। ग्लैमर। हुँ, हुँ, हुँ। बना हुआ था, हाँ।
ये हम काफ़ी साल पुरानी बात कर रहे हैं।
जी, जी, जी।
तो उससे आए थे तो बहुत डरे समय थे, इसलिए हम करना नहीं चाह रहे थे। तो बहुत समय तक हमको आई मुजरिम हाजिर के बाद बहुत सारी फिल्मों के ऑफ़र आए, बहुत बड़ी बड़ी फिल्मों के ऑफ़र आए, पर हम मना करते रहे क्योंकि I was not confident at all.
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। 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 और
फिर बहुत समय बाद एक सीरियल देख के गुल गुरुदत्त जी के भाई आत्माराम जी, उन्होंने एक तुलसीदास
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ।
करके एक फ़िल्म बनाई थी, उसमें रत्नावली का रोल दिया।
हुँ। हुँ।
तो दिखा रहे फिल्म वाले अच्छे होते हैं।
हाँ।
एनएफडीसी की फिल्म थी, फिर आरण्यक की, फिर ऐसे धीरे धीरे Halchal was my first commercial film.
हम्म। और आपने हलचल से भी डेब्यू किया था। Commercial film में। हाँ जी, हाँ जी।
हाँ जी, तो वो भी सीरियल देख के जो प्रोड्यूसर थी उन्होंने बुलाया कि मैं एक सीरियल बना, मैं फिल्म बना रही हूँ, I want you opposite Vinod Khanna ji.
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो फिर हस्बैंड से बात किया, हमने कहा क्या करें, अभी तक तो कमर्शियल फिल्म किया नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
उनका करो, करके देखो, ये भी एक एक्सपीरियंस रहेगा।
जी।
विनोद खन्ना इतना बड़ा नाम है, इतने बड़े एक्टर हैं, उनके साथ काम करना कहाँ मिलेगा।
बिल्कुल। हम्म।
तो ऐसा तो वो फिर हलचल किया, that was my first commercial film.
हम्म।
फिर डर निकल गया, फिर बहुत सारी फिल्में की।
फिर सिलसिला शुरू हो गया। फिर आपने बहुत सारी जी, जी।
बहुत प्यारे लोग हैं यहाँ, बहुत अच्छे।
नवनी जी, आपके बारे में कहा जाता है, आप मशहूर हैं इस बात से कि आप रोल को देखती हैं बहुत अच्छे से और अगर न, आपको लगता है कि ये दमदार है तभी आप फिल्मों को हाँ करती हैं।
आ, जी। <laughs> फिल्म सीरियल सबके लिए हमारा फर्स्ट क्राइटेरिया रहता है कि रोल अच्छा होना चाहिए। रोल अच्छा है, टीम अच्छी है तो काम करते हैं। और हमें बहुत सारे डूज एंड डोंट्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हम करियर के शुरुआत से हमारा था कि हम ऐसे रोल नहीं करेंगे, ऐसे कपड़े नहीं पहनेंगे, ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। बड़े एक्टर्स और डायरेक्टर्स के साथ काम किया, तो किस डायरेक्टर के साथ काम करना, करने में आपको मज़ा आया और कौन आपका फेवरेट है?
जी। फॉर्चुनेटली करियर की शुरुआत से लेके आज तक हमें उन सभी कलाकार और एक्टर्स के साथ काम कर, एक्टर्स डायरेक्टर्स के साथ काम करना मिला जिनको हम पसंद करते थे। कुछ ही हैं हमारी लिस्ट में जिनके साथ अभी तक काम नहीं कर पाए।
हम्म, हम्म।
जैसे करियर की शुरुआत में हमारे करियर का फर्स्ट शॉट हमने उत्पल दत्त जी के साथ दिया था।
जी, जी।
फर्स्ट सीन नूतन जी के साथ था। नूतन जी को देख के इतना सीखना मिला, इतनी बड़ी शख्सियत पर इतनी सिंपल थी और इतनी पंक्चुअल, तो उनको देख के सीखना मिला कि हाँ ऐसा बड़ ऐसा अगर आगे भी काम करना है तो ऐसे करना चाहिए।
हम्म। बढ़ना है तो जी, जी।
गोल्डी साहब, उन्होंने गाइड डायरेक्ट डायरेक्ट की थी, गोल्डी साहब के साथ काम करना मिला।
हम्म।
गुलजार साहब, आनंद राय जी, ऐसे आ, सभी पसंदीदा डायरेक्टर्स, नए डायरेक्टर्स के साथ, नए बच्चों के साथ ये जो आ, का
जी। हम्म। और आपने तो नए डायरेक्टर्स के साथ भी काम किया है। नए, यस, हाँ। तो वो कैसा एक्सपीरियंस था, एक वो समय और ये समय?
बहुत अच्छा। अभी के भी जो बच्चे हैं वो इतने तैयार होके आए हैं, बहुत तैयारी के साथ अभी के जो बच्चे आए हैं, they are so good in acting, they are so good in dancing, वो सारा कुछ कर लेते हैं, स्टंट वगैरह सब कुछ।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, जी।
खुद दिखते भी बहुत अच्छे हैं।
बिल्कुल। और आपने हाल ही में एक मूवी की थी नसीरुद्दीन शाह जी के साथ, द वॉलेट, उसका भी एक दिलचस्प किस्सा है, तो प्लीज़ हमें बताइए।
तो या क्या क्या आ,
आपने कहीं शेयर किया था।
<laughs> हमें नसीर साहब बहुत अच्छे लगते हैं, he is my favourite actor. तो आ, हम पृथ्वी थिएटर गए थे प्ले देखने।
ठीक है, जी।
तो जब प्ले देखने देखने गए, वहाँ पर मेकअप रूम में गए, तो वहाँ नसीर साहब का पोस्टर लगा हुआ था।
हम्म, हम्म। अच्छा।
तो हमने सेल्फी ली और हम शेयर किया उसमें सोशल मीडिया पे कि ऐसा ना सही, ऐसे ही सही एक फ्रेम में नसीर साहब के साथ।
हम्म।
<laughs> और कुछ ही समय बाद द वॉलेट ऑफ़र हुई और नसीर साहब के साथ काम करना मिला।
<laughs> अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म।
It was like dream come true.
क्या बात है।
<laughs> सपना पूरा हो गया उनके साथ काम करने का।
और एक्सपीरियंस कैसा रहा?
बहुत अच्छा। इतने बड़े कलाकार पर जिस तरीके से वो काम करते हैं, जैसे एक वाकया बताते हैं आपको।
जी।
नसीर साहब का क्लोज़अप हो गया, जब हम लोग मिलते हैं उनका क्लोज़अप हो गया, तो सबने कहा कि सर आपका क्लोज़अप हो गया, आप जाके बैठ जाइए, अब मैम का क्लोज़अप है, हम लोग ले लेंगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मैंने कहा अच्छा, कुछ नहीं बोले। कहा, उसके बाद कैमरे के पीछे गए, उन्होंने कहा इनका लुक कहाँ है, तो बताया कि ये आपका लुक है।
हम्म। हम्म, हम्म।
हम उधर देख रहे थे, नसीर साहब वहाँ जहाँ हमारा लुक था वहाँ खड़े होके उन्होंने सारे क्यू दिए विथ एक्सप्रेशन, जो बहुत बड़ी बात है, बहुत कम लोग करते हैं ऐसा।
ओह। हम्म। हम्म।
एक बार और किया था मिथुन दा ने, अदरवाइज़ कुछ एक्सपीरियंस ऐसा भी है, छोटे छोटे बच्चे मना कर देते हैं कि क्यों असिस्टेंट से दिलवा देना।
हम्म, हम्म,
<laughs>
हम्म। इंदौर में अपने कॉलेज के ज़माने में आपने छोटे बच्चों की मदद की थी, डेफ एंड ब्लाइंड बच्चों की शायद।
आ अनफॉर्चुनेटली हम बहुत इसको परस्यू नहीं कर पाए। आ, हमने मास्टर्स किया है सोशल वर्क्स में with medical and psychiatric social works.
जी।
तो उस दौरान फील्ड वर्क के दौरान हमने डेफ एंड म्यूट बच्चों के साथ बहुत काम किया, ब्लाइंड बच्चों के साथ काम किया। I used to give them art therapy, dance therapy.
अच्छा।
अरे वाह!
ड्राइंग और डांस उनको सिखाते थे। और उन बच्चों को लेके हम बॉम्बे भी आए थे all India skill and talent competition में, उनको फर्स्ट प्राइज़ भी मिला था।
अच्छा। क्या बात है।
So it was very fulfilling.
हम्म, हम्म।
उन बच्चों के साथ दो साल काम करना मिला, बहुत फुलफिलिंग एक्सपीरियंस था।
हम्म। नहीं, और हमें पता है कि आज भी आपको मौका मिलता है तो आप कुछ ना कुछ सोशल वर्क करती रहती हैं।
<laughs> कोशिश करते हैं।
आप खुद को धीमी गति का समाचार कहती हैं, ऐसा सुना है मैंने, ऐसा क्यों?
हाँ, हैं हम धीमी गति के समाचार। थोड़ा स्लो बोलते हैं और थोड़ा धीमी आवाज़ में बोलते हैं।
अच्छा।
लोग बोलते हैं आप बहुत सॉफ्टली बोलती हैं, बहुत धीमा बोलती हैं और थोड़ा सा रहन सहन भी हमारा स्लो है, धीमी गति से चलता है सब कुछ काम, जल्दी जल्दी नहीं होता हमसे कुछ भी।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
<laughs>
आज हमारी गुफ्तगू के ज़रिए आप किन लोगों को याद करना चाहेंगी?
सबसे पहले तो हमारी माँ को, जो हमारे जीवन का आदर्श रही हैं हमेशा, बहुत डिग्निफाइड, बहुत ग्रेसफुल, छोटी सी दुबली पतली सी हैं पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेडी हैं।
हम्म।
उन्होंने अपने दम पे हम बहनों को पाला और इस लायक बनाए कि हम लोग कुछ कर सकें।
जी।
तो वो नारी शक्ति का एक उदाहरण है।
क्या बात है। जी।
तो एक तो हमारी माँ, उनके बिना हम अधूरे हैं।
हम्म।
और अगर प्रोफेशनली कहें तो पता नहीं क्यों रीटा दी जहन में आती, रीटा भादुरी जी। करियर की शुरुआत में मुजरिम हाजिर में वो हमारी सास बनी थी और उस वक्त उन्होंने देखा, वो हमको घाबरली परिहार बोलती थी, हम घबराते थे ना तो घाबरली परिहार बोलती थी।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, अच्छा। हम्म, हम्म।
उस दौरान उन्होंने लिटरली हमको बहुत ही प्रोटेक्टिव थी वो हमारे लिए। She knew कि हम फिल्म इंडस्ट्री से नहीं हैं, तो जिस तरीके से वो प्रोटेक्टिव थी और जैसा सिर्फ हमारे लिए नहीं बाकी भी लोगों के साथ जो उनका रहता था ना एक प्रोटेक्टिव और मदरली जो उनका एटीट्यूड था बाकी सारे एक्टर्स के साथ भी, कहीं ना कहीं हमको वो लगता है कि मे बी जिस तरीके से उन्होंने हमको सपोर्ट किया था, जिस तरीके से हमें अपना लिया था, हमें भी ये जो नए बच्चे हैं आजकल के, हालांकि they are very independent, they are very smart, पर कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो हमारी तरह, तो हम थोड़े प्रोटेक्टिव हो जाते हैं, थोड़ा मदरली फीलिंग हमारी <laughs> वो हो जाती।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हो जाती है। कोई ऐसा इंटरेस्टिंग किस्सा जो आज आप हमारे साथ शेयर करना चाहें?
ज़्यादातर तो यही रहता है जो सामने आते हैं हमें बोलती बंद हो जाती है। <laughs> गुलजार साहब को देखा बोलती बंद, जया भादुरी जी को देखा बोलती बंद।
अच्छा। <laughs> जी।
हाँ, एक बताते हैं, हम एक एड फिल्म की शूटिंग कर रहे थे तो पता चला साइड के उसमें रवि चोपड़ा जी शूटिंग कर रहे हैं, तो हम चले गए।
हम्म, हम्म।
रवि जी के साथ काम किया था, हमने कहा नमस्ते करके आते गए वहाँ रवि जी के।
हम्म।
तो रवि जी ने कहा नवनी बैठो, बहुत अच्छा सीन चल रहा है। वो बागवान की शूटिंग कर रहे थे।
ओह, अच्छा।
उन्होंने कहा कि बहुत अच्छा सीन है, बैठ जाओ यहाँ पर, बहुत देख के जाओ ये सीन।
हम्म, हम्म।
हम बैठ गए वहाँ। तो अमित जी का वो आ, सीन चल रहा था जहाँ फ़ोन पे करवा चौथ वाला, फ़ोन पे वो बात कर रहे हैं, फ्रिज में खाना ढूंढ रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
वो वो सीन देखा, बहुत ही कमाल का सीन।
जी। हम्म।
उसके बाद जब मिलने गए तो होता है ना, आप किसी को इंट्रोड्यूस करते हो, ता, तारीफ़ करते हो उसकी।
जी।
तो रवि चोपड़ा जी ने हमें तारीफ़ की कि जो भी बताया हमारे बारे में बोला अमिताभ बच्चन जी को। अमिताभ बच्चन जी के सामने अब इस, इस पिद्दी सी एक्टर की लिए कुछ बोल रहे हैं तो हमें समझ ही नहीं आ रहा था how to react. I was just smiling, कुछ समझ में नहीं आ रहा था how to react. और हमने कहा जी हाँ, हम जाते हैं, और निकल के आ गए। गाड़ी में बैठ गए, गाड़ी ऑलमोस्ट घर तक पहुंचने वाली थी। सडनली I realise कि हमारे ना जबड़े दुख रहे हैं because I was still smiling.
अच्छा। Oh my God.
<laughs>
<laughs>
Amitabh Bachchan ji से मिले, उस उस वक्त जो स्माइल थी वो हम भूल ही गए कि <laughs> वो वो घर तक हमारी स्माइल उस याद के साथ हमारी स्माइल थी और ये सब दुखने लगे थे।
आप उसको घर तक कैरी कर रही थी। क्या बात है।
तो थोड़ी सी ऐसा है। नूतन जी के सामने भी बोलती बंद हो गई थी, हम उनको बोल ही नहीं पाए। वो सामने खड़ी थी, हमें पसीने छूटने लगे, पर हम उनको बोल नहीं पाए कि हम आपको एडमायर करते थे।
हम्म। हम्म।
जो अब शायद हम बोल लेते क्या आपको देखते हैं।
जी।
जया जी के सामने जब हमने फिल्म लाइन यानी सीरियल
के बाद जब फिल्म में आई आप?
सीरियल में काम करना शुरू किया तो मम्मा से बोला कि मम्मा हम फिल्म लाइन में काम करें, यानी हमको सीरियल ऑफ़र हुआ, हम करें कि नहीं करें।
हम्म, हम्म।
तो हमें मम्मा ने कहा कि बेटा देखो, एक बात का ध्यान रखना, जैसे नूतन जी, वहीदा जी, जया भादुरी जी, इन लोगों ने जैसे रोल किए वैसे करना, हमेशा डिग्निफाइड, ग्रेसफुल।
हम्म।
और जया जी आदर्श रही हैं, ऐसा उनके जैसा बनना है।
हम्म।
और जब वो उनके सामने बैठे तो हमारे मुंह से आवाज़ ही नहीं निकली। I was just sitting like that. <laughs> तो ऐसा हो गया।
क्या बात है। फुर्सत के लम्हों में आप क्या करना पसंद करती हैं?
तो कुछ बोलने हमको घर के काम करना बहुत अच्छा लगता है।
अच्छा।
हाँ, हम पेंटिंग करते हैं, स्टिचिंग करते हैं, कुकिंग करते हैं। हमको घर पे रहना, परिवार के साथ रहना बहुत अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है।
तो घर के काम, पेंटिंग हमको बहुत अच्छी लगती है, तो जब टाइम मिलता है पेंटिंग करते हैं, निटिंग, एम्ब्रॉयडरी, स्टिच समथिंग।
अरे वाह! और आपकी 2 बेटियाँ भी हैं।
हमारी दो बेटियां हैं।
क्या करती हैं?
बड़ी वाली बेटी हमारी टोरंटो में है और छोटी वाली लंदन में है।
जी।
दोनों बाहर हैं। यहाँ मैं, हमारे हस्बैंड हैं। My husband is very very supportive.
Hmm.
In fact उन्होंने जब मुजरिम हाजिर ऑफ़र हुआ था तो बहुत हम दुविधा में थे, करें नहीं करें, क्योंकि वो बैकग्राउंड नहीं है, एक्टिंग का कोई कोर्स नहीं किया तो एक्टिंग भी नहीं आती है।
हुँ, हुँ। हुँ। जी।
तो उन्होंने बोला कि देखो अगर तुमको एक्टिंग नहीं आती तो तुमको लेते नहीं, तुमने कुछ तो देखा होगा तभी लिया है, तो इफ़ यू हैव, यानी अगर तुम में टैलेंट है तो क्यों नहीं करोगी तुम।
हुँ, बिल्कुल। हुँ। हुँ, आप वेब सीरीज़ में भी काम कर रही हैं, तो उसका एक्सपीरियंस कितना अलग है, उसके बारे में बताइए।
वेब सीरीज़ एक बहुत ही वेलकम चेंज है सिनेमा जगत में, जहाँ पर एक बहुत stereotyped hero, heroine, villain, vamp ये सब होते थे, अब वो सब मर्ज हो गया है और बहुत रियलिस्टिक हो गया है।
अच्छा। हुँ।
पहले बहुत सारे एक्टर्स किन्हीं कारणवश जिनको एक उसमें डाल देते हैं ना, एक मोड मोल्ड में कि हाँ ये हीरो टाइप है, ये हीरोइन टाइप है, अब वो सब नहीं रहा।
हुँ, हुँ। हुँ। वो आपकी एक इमेज सेट हो जाती है उसमें।
जो हाँ, यहाँ पर वो इमेज नहीं है, जो भी अच्छा एक्टर है उसको काम मिल रहा है।
हुँ। हुँ।
तो यहाँ वेब सीरीज़ की वजह से बहुत सारा काम है और बहुत सारे लोगों को काम मिल रहा है, जो भी टैलेंटेड है उनको काम मिल रहा है और बहुत रियलिस्टिक है।
हुँ। ये तो बहुत अच्छी बात है।
जहाँ पहले बहुत मेकअप वेकअप होता था वो सब कुछ नहीं, सब कुछ लगता है जैसे हमें आसपास घटना हो रही है। तो हाँ, बहुत अच्छा है।
इस तरह से वो रियल क्रिएट करते हैं, बिल्कुल।
जब हमें पहली वेब सीरीज़ थी लिटिल थिंग्स, जब वो ऑफ़र हुई हमने तो कभी वेब सीरीज़ देखी नहीं थी, क्या है नहीं मालूम था।
हुँ। हुँ। जी।
जब काम किया उसका बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस था।
हुँ।
फिर दूसरी वेब सीरीज़ आई सॉल्ट सिटी, तो
हुँ, हुँ, हुँ।
बहुत बहुत अच्छा चेंज है ये।
अच्छा चेंज है ये। गुफ़्तगू में आपके साथ बात करके बहुत मज़ा आया और एक बार फिर आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आप यहाँ आई इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया।
Thank you so much यहाँ बुलाने के लिए और बात करने के लिए बहुत शुक्रिया।
तो नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। अगले हफ्ते आपसे फिर होगी मुलाकात एक और नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आदाब।
प्रोफाइल्स देखो।